हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back to my YouTube channel Study Point with Ruchi. Current affair के क्वेश्चंस जो कि डेली अपडेट होते हैं, तो डेली अपडेटेड क्वेश्चन मैं आपको लाती हूँ। बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे भी लगते होंगे, आप देखते भी ज़रूर होंगे, क्योंकि कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के जो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए शुरू करूँगी मैं। आपका सबसे पहले तो वेलकम करूँगी अपने यूट्यूब चैनल पे, और प्लीज़ मैं एक चीज़ और बोलूँगी कि जिन लोगों को मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं लाइक भी किया करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करिए, और मेरे चैनल पर जो नए हैं विजिट कर रहे हैं पहली बार, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और थैंक्स। अब लेते हैं हम अगल अपना फर्स्ट करंट अफेयर का क्वेश्चन। अंतर्राष्ट्रीय मोटरसाइकिल निर्माता संघ के नवनियुक्त अध्यक्ष का नाम बताइए। मनोज राय, त्रिभुवन दास, राकेश शर्मा, अली हैदर। तो ये हैं राकेश शर्मा। अंतर्राष्ट्रीय मोटरसाइकिल निर्माता संघ के नवनियुक्त अध्यक्ष कौन है? राकेश शर्मा। अगला देखते हैं, औषधि उपयोग के लिए भांग की खेती को वैध बनाने वाला पहला देश कौन है? अमेरिका, चीन, लेबनान या पाकिस्तान। औषधि उपयोग के लिए भांग की खेती को वैलिड जिसने कर, कर दिया है भांग की खेती को, वो पहला देश कौन सा है? अमेरिका, चीन, लेबनान या पाकिस्तान। तो ये वो है लेबनान। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य के कानूनी प्राधिकरण ने वरिष्ठ नागरिकों की सेवा की शुरुआत की है? दिल्ली, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, जम्मू और कश्मीर। तो ये करी है जम्मू और कश्मीर ने। अब देखते हैं अगला प्रश्न, संपर्क दीदी ऐप किस राज्य सरकार ने लॉन्च की है? जिस ऐप का नाम है संपर्क दीदी, वो ऐप किस राज्य सरकार ने लॉन्च करी है? पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश। ये लॉन्च करी है उत्तराखंड ने संपर्क दीदी ऐप। हाल ही में रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने भारत के पहले mobile virology research and diagnostics laboratory का अनावरण किया। यह लेबोरेटरी किस जगह पर स्थित है? दिल्ली, हैदराबाद, भोपाल या कलकत्ता। ये स्थित है हैदराबाद में। निम्न में से कौन सी कंपनी इजराइल को अपना पहला पूर्ण डिजिटल बैंक बनाने में मदद करेगी? Google, Tata consultancy services, Mahindra industries या माइक्रोसॉफ्ट। तो ये करेगी Tata consultancy services TCS. TCS company Israel को अपना पहला पूर्ण डिजिटल बैंक बनाने में मदद करेगी। अंग्रेजी भाषा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? 23 अप्रैल, 28 अप्रैल, 25 अप्रैल या 26 अप्रैल। ये मनाया जाता है 23 अप्रैल को। अंग्रेजी भाषा दिवस 23 अप्रैल को मनाया जाता है। जी ट्वेंटी कृषि मंत्री बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? नरेंद्र मोदी जी, अमित शाह जी, रविशंकर प्रसाद जी, नरेंद्र सिंह तोमर जी। तो नरेंद्र सिंह तोमर जी ने जी ट्वेंटी कृषि मंत्री बैठक में भारत को रिप्रेजेंट किया या भारत का प्रतिनिधित्व किया।
कासोवाल और शेष राष्ट्र को जोड़ने वाला स्थायी पुल सीमा सड़क संगठन द्वारा किस नदी पर बनाया गया है? नर्मदा, गंगा, झेलम, रावी। ये रावी नदी पर बनाया गया है। यूनेस्को ने किस स्थान को विश्व पुस्तक राजधानी 2020 के रूप में नामित किया? मुंबई, बीजिंग, कुआलालंपुर, सिंगापुर। तो कुआलालंपुर को यूनेस्को ने विश्व पुस्तक राजधानी 2020 के रूप में नामित किया। तो दोस्तों ये थे करंट अफेयर के क्वेश्चंस जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं और वैसे भी आपको अपडेटेड रहना चाहिए। अगर आप सेलेक्ट भी हो गए हैं कहीं पे, लेकिन आपको करंट अफेयर से अपडेटेड रहना चाहिए। देश दुनिया में कहाँ कब कैसे क्या हो रहा है उसकी खबर हर देश के नागरिक को होनी चाहिए। तो दोस्तों सिलेक्शन मस्ट है। सिलेक्शन को एक ज़िद बना लीजिए कि सिलेक्शन करवाना ही करवाना है। उसके लिए आपको रूटीन डिसाइड करना पड़ेगा, प्लान करना पड़ेगा, प्लान पढ़ाई की प्लानिंग करनी पड़ेगी, टाइम टेबल डिसाइड करना पड़ेगा, वो ही आपको सक्सेस तक ले जाएगा। अगर पढ़ाई में गैप होता है वो वहाँ पे सक्सेस की एक सीढ़ी, एक स्टेप हम पीछे चले आते हैं। तो डेली स्टडी करिए, अच्छी स्टडी, स्मार्ट स्टडी करिए। Hard study is not very important, smart study is very important. आप क्या पढ़ रहे हैं, कैसे पढ़ रहे हैं, सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ रहे हैं, नहीं पढ़ रहे हैं, ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो दोस्तों प्लीज़ मेहनत करिए, सफलता ज़रूर मिलेगी। Thanks for watching my video. Stay connect with my channel, keep watching and learning. Please like, share and subscribe बिल्कुल करना मत भूलिएगा। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है, I request you please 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 subscribe कर लीजिए। इस चैनल पर आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। होप सो सक्सेस भी जल्दी मिलेगी। Thanks for watching friends, bye bye.